Visa Experts.
नमस्कार दोस्तों, welcome to visa expert. दोस्तों UKRAINE का हमारे पास student visa, work permit, PR और पोलैंड का वर्क परमिट है UKRAINE के बेस पे। तो डिटेल आपको बताऊंगा इस वीडियो में दोस्तों, मेरे साथ बने रहिए। तो हमारे पास बहुत ही कम पैकेज में स्टूडेंट वीज़ा है। जो बच्चे वहाँ पे लैंग्वेज कोर्स करना चाहते हैं, चाहे वो एमबीबीएस, चाहे वो फाउंडेशन, कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, मास्टर डिग्री करना चाहते हैं, ठीक है। तो जो शॉर्ट टाइप का वीज़ा होता है वो लैंग्वेज कोर्स का होता है, जो कि 10 महीने का कोर्स होता है। और लैंग्वेज सीख के दोस्तों आप यूक्रेनियन में बहुत आप अच्छे पैसे कमा सकते हो, क्योंकि आपको जॉब के वर्क स्टडी के साथ साथ आपको वर्क भी प्रोवाइड करेंगे हम। आपकी अगर स्टडी वीज़ा है तो आप अच्छे पैसे वहाँ पे कमा सकते हो, 30 से 40 हज़ार रुपया पर मंथ कमा सकते हो, उससे ज़्यादा भी कमा सकते हो, बट डिपेंड करता है, ठीक है। बाकी आप स्टूडेंट बेस पे जा रहे हो तो लैंग्वेज कोर्स लेके जाइए, पैकेज भी कम है और आपको सारी फैसिलिटी भी वहाँ पे मिलेगी, आपको जॉब भी प्रोवाइड होगी और आप अपना जो फीस वगैरह सारी कवर कर लोगे, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हमारे पास होता है वर्क परमिट है, जो कि इंडिया से ही वर्क परमिट लग के जाएगा। उसके ऊपर आपको जॉब प्रोवाइड होती है, जैसे कि डिलीवरी बॉयज़ की जॉब होगी, फैक्ट्री हेल्पर की जॉब होगी, शॉप वहाँ पे अटेंडेंट की जॉब होगी। तो ऐसी जॉब्स वहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं। जो स्टार्टिंग वो सैलरी होती है दोस्तों, वो 30-40 हज़ार, 45 हज़ार बंदा कमाता है, ठीक है। अगर बंदा टैक्सी चलाता है जिसकी इंग्लिश अच्छी है, थोड़ी बहुत यूक्रेनियन लैंग्वेज सीखते हो, तो आप वहाँ पे कम्युनिकेशन करके अपनी टैक्सी रेंट पे लेके चला सकते हो। उस पर भी बंदा 60, 70, 80 हज़ार रुपये महीना कमाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वहाँ पे अच्छे पैसे कमाते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद जिनके पास दोस्तों वर्क परमिट है UKRAINE का, और वो उनका मैं पोलैंड का वर्क परमिट करवा सकता हूँ तीन तीन महीने के अंदर अंदर। जो हमारे थ्रू जाएंगे बच्चे, जो हमारे पास जाएंगे, उनका पूरा पैकेज हम करके देंगे, ठीक है। बाकी जो वर्क परमिट की आपकी फ़ीस है वो यहीं पे आपको पे करनी है। बाकी जो पोलैंड का वर्क परमिट है वो वहाँ पे आपको पे करनी है, ठीक है। पोलैंड का जो वर्क परमिट लगेगा दोस्तों, उसमें आपकी 700 से 800 यूरो सैलरी होगी। जो काम होगा वहाँ पे पोलैंड के अंदर वो फैक्ट्री हेल्पर का काम होता है, जैसे फिश फिश की फैक्ट्री है वहाँ पे, वुडन फैक्ट्री है, उसके अंदर पैकिंग हेल्पर का काम होता है, ठीक है। बाकी फूड अकोमोडेशन आपको प्रोवाइड होता है, डॉक्यूमेंट सारे आपको प्रोवाइड होते हैं। लीगल वे से शेंगन वीज़ा लगता है वहाँ पे, आप लीगल वे से मूव हो सकते हो शेंगन कंट्रीज़ में। दोस्तों बाकी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं, लोग वहाँ से डंकी लगाते हैं, ठीक है। मैं वो रेकमेंड नहीं करता हूँ कि आप इलीगल वे से शेंगन कंट्रीज़ में एंटर होएँ।
लीगल वे से जाइए दोस्तों, टीआरसी आपके पास बनी होनी चाहिए UKRAINE की, और उसके बाद आपका हंड्रेड परसेंट मैं पोलैंड का वर्क परमिट करवा के दे सकता हूँ। जो हमारे थ्रू जाएंगे वो उसका मैं सारा पैकेज करवा के दूंगा, ठीक है। बाकी जो बोलते हैं कि हम शेंगन में यानी कि UKRAINE में बैठे हैं, शेंगन में जाना चाहते हैं वर्क परमिट, उनका दोस्तों हम कुछ भी नहीं करवा सकते हैं, ठीक है। क्योंकि लोग मैसेज करते हैं कि सर हमारा करवा दीजिए। दोस्तों ये पैकेज के बीच में होता है सारा कुछ। जैसे कि यहाँ से आपका वर्क परमिट होता है, तीन महीने का डी वीज़ा लगता है, वहाँ जाके एक साल की टीआरसी, तीन साल की टीआरसी हम देते हैं आपको, ठीक है। तीन साल का वर्क परमिट होता है, एक्सटेंड होता है वन बाय वन, पहले एक साल का, फिर एक साल का, फिर एक साल का, ऐसे आपका वीज़ा एक्सटेंड होता है, ठीक है। UKRAINE के अंदर हमारे पास PR प्रोसेस भी है दोस्तों। अगर कोई UKRAINE की PR लेना चाहता है, दस साल का PR कार्ड बनता है, उसके बाद UKRAINE का पासपोर्ट बन जाता है, वो भी हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है, ठीक है। आपकी हम मैरिज करवा सकते हैं। हमारे पास बहुत सारी UKRAINE की लड़कियां हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे मैरिज करती हैं वहाँ पे और आपको PR का स्टेप करवाती हैं, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होती है, उसका भी चार्ज जो होते हैं वो आप कॉल करके पूछ सकते हो। आ, वो विद इन 90 टू 120 डेज़ में आपको PR का कार्ड मिल जाता है, 10 साल का PR कार्ड होता है। उसके बाद दोस्तों आप लीगल वे से कहीं पे भी जा सकते हो। अगर आप वहाँ पे स्टे करते हो, तीन चार साल स्टे करते हो, तो UKRAINE का पासपोर्ट भी आपको सिटीजनशिप मिल जाती है वहाँ पे। UKRAINE का पासपोर्ट भी दोस्तों बहुत पावरफुल है और आपके पास अगर UKRAINE का पासपोर्ट है तो बहुत सारी कंट्रीज़ आपको ऑन अराइवल, बहुत सारी कंट्रीज़ आपको वीज़ा फ्री और बहुत सारी कंट्रीज़ आपको वीज़ा कम डॉक्यूमेंटेशन पे इजीली वीज़ा आपको मिल जाता है UKRAINE के पासपोर्ट के ऊपर। बाकी दोस्तों कोई भी जानकारी आपको लेनी है UKRAINE के बारे में तो आप कॉल और व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो, आपके क्वेश्चन के आंसर आप ले सकते हो। कई बार कॉल पिक नहीं होती है तो आपको दोबारा कॉल रिवर्ट ज़रूर की जाती है। बाकी दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching.